Hello friends, welcome to our channel CSE Study. आज हम करने जा रहे हैं hardware requirement for the Windows XP. Window XP के लिए हार्डवेयर कौन सी कौन सी रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो चेक करेंगे। The minimal hardware requirement for the Windows XP. सबसे मिनिमल हार्डवेयर की कौन सी रिक्वायरमेंट्स होती है विंडो एक्सपी के लिए? फर्स्ट है हमारे पास Pentium 233 megahertz processors faster. Pentium में तो सिर्फ इतना प्रोसेसर मेगा हर्ट्ज की तरफ से, और फास्टर के लिए 300। एटलीस्ट 64 एम बी के लिए हमें रैम चाहिए मेगाबाइट्स में, और 1.5 जी बी के लिए हमें अवेलेबल हार्ड डिस्क का स्पेस चाहिए। सी डी रोम या डी वी डी रोम चाहिए, कोई भी एक हो सकती है या दोनों होंगी तब भी अच्छा है। नेक्स्ट है कि कीबोर्ड चाहिए, एक माउस चाहिए, ठीक। नेक्स्ट है वीडियो अडप्टर, वीजीए केबल चाहिए एक हमें, वीडियो अडप्टर। मॉनिटर के लिए एक सुपर वीजीए केबल चाहिए जिसका रेजोल्यूशन क्या होगा, 800 मल्टीप्लाई 600। हायर रेजोल्यूशन के लिए चाहिए ये हमें, ताकि पिक्सल जो है क्लियर हो। नेक्स्ट है हमारे पास साउंड कार्ड। साउंड कार्ड भी तो चाहिए स्पीकर्स में, ताकि स्पीकर के साथ आपको साउंड कार्ड्स मिले। हेडफोन्स चाहिए हमें। तो ये थे हमारे पास हार्डवेयर रिक्वायरमेंट्स जो हमें विंडो एक्सपी के लिए नीड होते हैं, सबसे मिनिमल हार्डवेयर रिक्वायरमेंट्स। अब एक्स्ट्रा गैजेट्स तो आप कितने भी ले सकते हैं, एक्स्ट्रा हार्डवेयर कितने भी ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास डेस्कटॉप। होता है when you switch on your computer, जब आप अपने कंप्यूटर का स्विच ऑन करते हो, उसको स्टार्ट करते हो, तो विंडो एक्सपी क्या करता है, लोड होता है मेन मेमोरी में। मेन मेमोरी का मतलब क्या है यहाँ पर, मेन मेमोरी मीन्स रैम। आपको ये पता होना चाहिए कि सबसे पहले जब हम कंप्यूटर को या किसी भी लैपटॉप को ऑन करते हैं तो जो प्रोसेसिंग का या लोडिंग का टाइम होता है, बूटिंग का टाइम होता है, वो कहाँ पर बूटिंग होती है हमारी मेन मेमोरी मीन्स रैम में। Immediately after this you will see a large area. जैसे ही आप कंप्यूटर को ऑन करोगे वो मेन मेमोरी में लोड होगा। उसके बाद जैसे आप एकदम देखोगे इमीडिएटली आपके पास एक लार्ज एरिया होगा विद मैनी स्मॉल इमेजेस, मतलब एक बड़ा सा एरिया है, उस एरिया के अंदर बहुत छोटे छोटे पिक्चर्स हैं। This large area is a called desktop. वो जो बड़ा सा एरिया होगा उसको हम क्या बोलेंगे, डेस्कटॉप बोलेंगे। और उस एरिया के अंदर, उस डेस्कटॉप के अंदर जो छोटे छोटे इमेजेस हैं, स्मॉल पिक्चर्स हैं डेस्कटॉप पर, उसको हम क्या बोलेंगे, आइकन्स बोलेंगे। Each icon represent an object. जो जितने भी आइकन्स होंगे वो एक अलग ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करेंगे, सच एज अ फोल्डर और अ प्रोग्राम, चाहे वो कोई फोल्डर हो, फाइल हो या कोई प्रोग्राम हो। अब जैसे हम कंप्यूटर को या किसी लैपटॉप को ऑन करते हैं तो ऑन करने के बाद हमें क्या मिलता है, ऐसा कुछ स्क्रीन मिलती है। ये स्क्रीन है हमारे पास पूरी। स्क्रीन के लास्ट में यहाँ पर हमारे पास क्या होता है, लेफ्ट मोस्ट कॉर्नर में कौन सा होता है, बॉटम में, सबसे बॉटम में कौन सा होता है, यहाँ पर बटन, स्टार्ट बटन होता है। देन जो हमने टास्क बार में ओपन कर रखा होता है, कुछ भी एप्लीकेशन चला रखी होती है, वो हमें यहाँ टास्क बार में दिखती है। स्टार्ट बटन के बाद जितना भी एरिया होता है पतली सी लाइन में, उसको हम बोलते हैं टास्क बार। टास्क बार के बाद यहाँ पर कुछ आइकन्स होते हैं, ब्राइटनेस से रिलेटेड या साउंड से रिलेटेड, और टाइमिंग।
फिर ऊपर की तरफ आप देखोगे तो आपको यहाँ आइकन्स मिलेंगे, छोटे छोटे पिक्चर्स मिलेंगी। जैसे यहाँ पर फर्स्ट पिक्चर किसकी है, माई कंप्यूटर की है, नेक्स्ट नेटवर्किंग की है, फिर रिसाइकल बिन है, इंटरनेट एक्सप्लोरर है, पेंट है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है। तो ये सारी क्या है, जो छोटी छोटी पिक्चर्स आपको दिख रही हैं, ये पिक्चर्स क्या है, आइकन्स हैं। ये पूरा डेस्कटॉप, डेस्कटॉप के ऊपर बटन्स हैं, टास्क बार है, स्टार्ट बटन है लेफ्ट बॉटम कॉर्नर में, एंड जो छोटी छोटी पिक्चर्स हैं इनको हम क्या बोलेंगे, आइकन्स बोलेंगे। Icon is a small graphic that represent an application. Icon क्या होते हैं, एक छोटा सा ग्राफिक होता है, छोटी सी पिक्चर होती है जो क्या करती है, किसी भी एप्लीकेशन को रिप्रेजेंट करती है। On the desktop apart from the icon you can see the task bar and start button. वो क्या कह रहा है कि इस पूरे डेस्कटॉप पर आपको आइकन के अलावा भी कुछ दिखा होगा। हाँ दिखा है ना, क्या दिखा है हमें, एक तो टास्क बार देखा हमने और एक हमने स्टार्ट बटन को देखा। At the button of the screen, जो स्क्रीन पर हमें शो हो रहा है। On the desktop there are few icons, desktop पर कुछ थोड़े ही आइकन हैं। आप इसको क्या कर सकते हो, इंक्रीज भी कर सकते हो। जैसे जैसे आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे या किसी का भी आप शॉर्टकट बनाना चाहोगे तो वो भी आप क्या कर सकते हो, डेस्कटॉप पर शॉर्टकट बना सकते हो। वो कोई भी फाइल हो सकती है, फोल्डर हो सकती है, किसी भी एप्लीकेशन का आइकन हो सकता है। और वो क्या कह रहे हैं कि कुछ icons, few icons are permanent, कि कुछ आइकन डेस्कटॉप पर परमानेंट होते हैं। कौन से कौन से आइकन्स हैं वो, जैसे माई कंप्यूटर है, रिसाइकिल बिन है, माई डॉक्यूमेंट्स हैं। ये क्या होते हैं, ऐसे आइकन होते हैं जो परमानेंटली डेस्कटॉप पर होते ही होते हैं। There are the few which are optional, कुछ ऐसे भी हैं जो ऑप्शनल होते हैं या क्रिएट किए जाते हैं यूजर से अकॉर्डिंग टू their linking, कि जैसे जैसे यूजर की रिक्वायरमेंट होगी वो अपने अकॉर्डिंग भी क्या कर सकता है, आइकन को क्रिएट कर सकता है। अब हम कुछ परमानेंट जो आइकन्स हैं हमारे पास उनको डिस्कस करते हैं। फर्स्ट आइकन है हमारे पास माई कंप्यूटर का। माई कंप्यूटर क्या होता है, my computer is use to quickly and easily see the everything on the computer. My computer का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, ईजिली और क्विकली देख सकते हैं कि कंप्यूटर में कौन सी कौन सी चीज़ें या कौन से सॉफ्टवेयर्स हैं। माई कंप्यूटर्स में आपको क्या मिल जाएगा, सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, हार्डवेयर से रिलेटेड डिटेल्स मिल जाएंगी, और क्या मिलेगा आपको, जो आप एप्लीकेशंस डाउनलोड करी हैं, कोई भी आपकी फाइल्स हैं, फोल्डर्स हैं, जि-, जितना भी काम होगा वो आपको कहाँ मिल जाएगा, माई कंप्यूटर में। Click on the my computer icon. सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, माई कंप्यूटर के आइकन पे क्लिक करना पड़ेगा। फिर डेस्कटॉप क्या करेगा, उसको ब्राउज करेगा, उसको ओपन करेगा। वहां पर आपको कुछ फाइल्स एंड फोल्डर्स मिलेंगे। माई कंप्यूटर विंडो अपेयर्स। जैसे कि आपने ऊपर जो हमने फिगर देखा, उस फिगर में हमने देखा सबसे पहला आइकन कौन सा था हमारे पास, माई कंप्यूटर का। माई कंप्यूटर का आइकन जो है वो डिस्प्ले हो रहा है। For all the disk and drive open the window utility including control panels. इसके अंदर क्या कौन से कौन से हमारे पास आइकन होंगे, जैसे ही हम माई कंप्यूटर को ओपन करेंगे उसके अंदर भी हमें कुछ आइकन्स मिलेंगे। सबका अपना अपना डिफरेंट टास्क होगा। कुछ आइकन्स उसके अंदर भी परमानेंट होते हैं, जैसे सी ड्राइव है, ई ड्राइव है, डी ड्राइव है। अगर हमने कोई पेन ड्राइव वगैरह जैसे अलग से कुछ यूज़ कर रखा है तो उसका भी आइकन आपको वहीं पे शो होगा। एक आइकन और मिलेगा आपको इंक्लूड में कंट्रोल पैनल का, वो भी आपको कहाँ पर शो होगा, माई कंप्यूटर में।
इससे प्रीवियस फिगर में हमने क्या देखा कि my computer का आइकन कैसे दिखता है। अब हम देख रहे हैं जब my computer का आइकन पर हम क्लिक करेंगे तो कौन सी विंडो हमारे पास ओपन होगी। जैसे my computer पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये वाली विंडो ओपन होगी। ऊपर जो सबसे लेफ्ट मोस्ट कॉर्नर है टॉप में, वहां पर आपको क्या लिखा मिलेगा, my computer मिलेगा। उसके साइड में कौन से कौन से बटन हैं, क्रॉस बटन है, मिनिमाइज मैक्सिमाइज का बटन है। Then उससे नीचे कौन सा बटन हमारे पास शो हो रहा है, file, edit, view, favourite, tool, help, ये सब आपके पास ऑप्शन शो हो रहे हैं। इसके बाद नीचे वाले अलग से टास्क है, बैक है, फ्रंट है, सर्च, फोल्डर, फोल्डर सिंक, ये सारे बटन्स हैं। नेक्स्ट एड्रेस में आपको सर्चिंग का बटन मिल जाएगा। सर्चिंग के बाद आपको अगर आप लेफ्ट साइड में देखो तो system task, other places, detail, ऐसी चीज़ें मिलेंगी, ये वाले इससे रिलेटेड टास्क मिलेंगे। नेक्स्ट अगर आप राइट साइड में देखो स्क्रॉल बार में तो आपको क्या मिल रहा है, file store in this computer. आपके कंप्यूटर में जो जो फाइल आपने आपने खुद स्टोर कर रखी होगी वो आपको यहाँ मिलेगी। जो हार्ड डिस्क में स्टोर होंगी जैसे local disk C, local disk D, local disk E and local disk F, ये परमानेंट होती हैं। सी और डी तो परमानेंट होती हैं हार्ड डिस्क। नेक्स्ट है हमारे पास डिवाइस विद रिमूवेबल स्टोरेज, जिसको आप रिमूव कर सकते हो ऐसे storage, removable disk and new disk, H H नाम से डिस्क। अब ये सब क्या है हमारे पास, जब हम my computer पे क्लिक करेंगे तब हमें ये विंडो देखने को मिलेगी, इसके अंदर कौन से कौन से फीचर्स हैं। Functions of my computer icons, जो my computer के आइकन है उसके अंदर कौन से कौन से फंक्शन हम देखते हैं। To browse the content और the various disk like the hard disk, CD and DVD, कि जैसे कि आप सीडी और डीवीडी का यूज़ कर रहे हो, हार्ड डिस्क का यूज़ कर रहे हो, वो भी आपको शो होगी। जैसे हमने अभी देखा local disk D, local disk C, local disk E and local disk F. To create, copy, move and rename the file and folder, इसमें आप इजीली क्या कर सकते हो, नई फाइल को क्रिएट कर सकते हो, फाइल या फोल्डर को क्रिएट कर सकते हो, फाइल एंड फोल्डर को कॉपी कर सकते हो, मूव कर सकते हो, उनको रीनेम कर सकते हो। नेक्स्ट क्या कर सकते हो आप, to run a particular application, यहाँ से आप जितनी भी आपने एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखी होगी वो आपको दिख जाएंगी। वहाँ से आप किसी भी पर्टिकुलर एप्लीकेशन को रन करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। To schedule the task, to set up dial the accounts, जो भी अकाउंट से रिलेटेड सिस्टम होगा मल्टी यूजर या सिंगल यूजर का, वो भी आप कहाँ से सेट कर सकते हो, my computer से सेट कर सकते हो। हमारे पास icon recycle bin, recycle bin is the same as the dustbin at the home. Recycle bin क्या काम करता है, डस्टबिन की तरह काम करता है। जैसे आपके घर में डस्टबिन होते हैं, आप डस्टबिन का यूज़ क्या करते हो, डस्टबिन का यूज़ क्यों करते हो कि जो भी चीज़ आपके लिए वेस्टेज है, जिसका आप यूज़ नहीं करना चाहते, आपके लिए यूज़ नहीं रहा उसका, तो उसको आप क्या करते हो, थ्रो कर देते हो डस्टबिन में। सेम एज it is, जिस भी फाइल, फोल्डर या किसी भी एप्लीकेशन का अगर आपको यूज़ नहीं करना तो आप क्या कर सकते हो, उसको रिसाइकल बिन में थ्रो कर सकते हो या पुट कर सकते हो। वही चीज़ इसने यहाँ लिखी है कि recycle bin is same as the dustbin at the home, anything which is wastage, जो भी थिंग आपके लिए वेस्टेज है या आपको उसकी नीड नहीं है, उसको आप क्या कर सकते हो, डस्टबिन में पुट कर सकते हो।
Similarly when any data or a record is not required, जब आपके लिए किसी भी डेटा का या किसी भी रिकॉर्ड का रिक्वायर्ड नहीं है या नीड नहीं है आपको, तो आप क्या कर सकते हो, उसको डिलीट कमांड दे सकते हो कि इस पर्टिकुलर फाइल या फोल्डर को आप डिलीट कर दो। जैसे आप उसको डिलीट करोगे तो वो कहाँ पर आपको शो होगा, रिसाइकल बिन में। रिसाइकल बिन में वो क्यों स्टोर होता है, क्योंकि बाय चांस कभी भी हमारे साथ ऐसा हो सकता है कि हमने किसी दूसरी फाइल को या फोल्डर को डिलीट करना था, बाय चांस गलती से हमें कौन सा दूसरा फोल्डर या फाइल डिलीट हो जाती है, तो आपके पास एक चांस होता है कि आप उसको क्या कर सको, रिस्टोर कर सको रिसाइकल बिन से। अगर आपके पास रिसाइकल बिन से अगर एक बार कोई भी फाइल या फोल्डर कट जाता है, डिलीट हो जाता है, तो आप उसको रिसाइकल नहीं कर सकते या रिस्टोर नहीं कर सकते। Recycle bin is a facility to restore data back to the original data, original location. यानी बाय चांस आपसे गलती से अगर कोई डेटा कट जाता है, कोई भी डिलीट हो जाता है डेटा, तो आप उसको क्या कर सकते हो, उसकी ओरिजिनल लोकेशन पर डेटा को बैक कर सकते हो by selecting the required option, किसी भी रिक्वायर्ड ऑप्शन के according. Recycle bin in the same as the dustbin at the home. Recycle bin store all the deleted item and folder. Recycle bin करता क्या है, जितनी भी डिलीटेड आइटम्स होती हैं, फाइल्स या फोल्डर होते हैं, उनको स्टोर कर कर रखता है। To open the recycle bin window, double click on the recycle bin icon on the desktop. मतलब जब आप रिसाइकल बिन को ओपन करना चाहते हो तो उसके लिए आप क्या करोगे, डेस्कटॉप पर रिसाइकल बिन के आइकन पर जाकर उसको सिर्फ डबल क्लिक कर दोगे। जैसे आप उसको डबल क्लिक करोगे आपके पास रिसाइकल बिन की विंडो ओपन हो जाएगी। जैसे ये विंडो आपके पास ओपन होगी, जब आप रिसाइकल बिन के ऊपर क्लिक करोगे, डबल क्लिक करोगे, रिसाइकल बिन यहाँ लिखा आ रहा है। देन हमारे पास टूल्स हैं। टूल्स के अंदर आप क्या देख रहे हो, ये फाइल्स हैं हमारे पास जो डिलीट हो गई हैं, जो आपने खुद डिलीट करी हैं, जो यूजर ने डिलीट करी हैं। लेफ्ट साइड में आपको क्या मिलेगा, रिसाइकल बिन टास्क, जिसके अंदर आप क्या कर सकते हो, एक ही बारे में एम्प्टी कर सकते हो रिसाइकल बिन को, या एक ही बारे में रिस्टोर कर सकते हो जितनी हमारे पास आइटम डिलीट हो चुकी हैं। To move all items back to the original location. जब आप चाहते हो कि आपके पास जितने भी आपने आइटम्स को डिलीट किया है या डेटा को डिलीट किया है, वो डेटा आपके पास ओरिजिनल लोकेशन पर आ जाए जहां पर वो पहले स्टोर था डिलीट करने से पहले, तो आप क्या करोगे, रिस्टोर ऑल आइटम पर क्लिक करोगे जो रिसाइकल बिन टास्क में दिया हुआ है आपको। या फिर आप चाहते हो कि परमानेंटली रिमूव हो जाए डेटा, जितना भी डेटा रिसाइकल बिन में पड़ा है उसको आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो, एम्प्टी करना चाहते हो रिसाइकल बिन को, तो आप क्या करोगे, एम्प्टी द रिसाइकल बिन पर क्लिक करोगे। Now you can't restore all the file of the system. मतलब जो भी आपने फाइल को डिलीट कर दिया है एम्प्टी कर कर, तो उसको आप क्या कर सकते हो, रिस्टोर नहीं कर सकते, क्योंकि वो डेटा क्या होगा, परमानेंटली डिलीट हो जाएगा रिसाइकल बिन से, वो आपके सिस्टम में भी कहीं नहीं मिलेगा। You can also either delete a specific file. जरूरी नहीं है कि आप सारे आइटम को रिस्टोर करो या सारे आइटम को डिलीट करो, किसी भी पर्टिकुलर आइटम को आप डिलीट भी कर सकते हो और किसी पर्टिकुलर आइटम को आप रिस्टोर भी कर सकते हो। To restore a file, select by clicking the mouse and click restore this item. किसी भी पर्टिकुलर आइटम पर जाओ, उस पर क्लिक करो, राइट क्लिक करो, आपके पास ऑप्शन आएगा कि रिस्टोर दिस आइटम, उस पर क्लिक करोगे तो क्या होगा, डेटा क्या हो जाएगा, रिस्टोर हो जाएगा। अगर आप डिलीट करना चाहते हो तो राइट क्लिक करके उस पर डिलीट का ऑप्शन आएगा, उसको डिलीट करो। To delete a file selecting by clicking on it, उसको सिलेक्ट करो, उसको उस पर क्लिक करो, right click, then click on the delete button option from the file menu. File menu पर जाओ, वहाँ पर आपको डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली उस पर्टिकुलर फाइल को डिलीट कर सकते हो। तो ये था हमारा कॉन्सेप्ट। अगर आपको हमारी वीडियो को समझ में कोई भी परेशानी आई है, या तो आप इसको प्रीवियस करके पहले देखो, अगर आपको फिर भी परेशानी आ रही है तो आप क्या कर सकते हो, हमें कमेंट कर सकते हो। Thanks for watching my video.
Videos को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें।